So very good morning guys, welcome back to our channel. आज फिर दोबारा से हम जा रहे हैं अपनी टैंक वाली साइट पर और उसके बाद हम आप लोगों को दिखाएंगे आज Chamba का मेन जो फेस्टिवल है, यहाँ पर Minjar इंटरनेशनल फेस्टिवल है। तो चलो हमारे साथ चलते हैं हमारी साइट पर। और ये हैं हमारे दोस्त। तो ये मेरे पीछे हमारे दोस्त आ रहे हैं जो हमारा टैंक बना रहे हैं। कैसा टैंक बन रहा है भाई?
टैंक बन रहा बढ़िया बन रहा है एकदम फर्स्ट क्लास।
अच्छा
काम भी चल रही है जोरदार की एकदम।
अच्छा,
और हम लोग जो है यहाँ पे
Himachal में है भाई।
बड़ा अच्छा टैंक बना के जाएंगे दस हज़ार लीटर का।
हाँ
तो अपने उधर बंगाल वालों को कुछ बोलना चाहोगे?
और घर वालों से मैं यही कहना चाहूँगा।
क्या कहना चाहोगे? <laughs> चलो काम भी करते हैं और मस्ती भी करते हैं। <laughs> जुड़ रहा पानी चढ़ रहा ऊपर? ठीक है ठीक है। आप लोगों ने हमारे साथ विजिट की हमारी टैंक की साइट, वहाँ पर काम आप देख रहे थे कैसे चला हुआ था और कुछ दिक्कत आई है, चाचा बताएंगे क्या दिक्कत आई है, क्या समस्या आ गई है।
ये पानी का पाइप थोड़े की एकरा
जलाना पड़ेगा इसको थोड़ा सा या काट है कुछ।
जलवेला पड़ता। सलाई छो अजय सलाई छो
पानी की प्रॉब्लम आ गई है, पानी ऊपर चढ़ नहीं रहा है, सप्लाई ऊपर, और इसको कर रहे हैं ये ठीक। इसको ना आग लगाओ हल्का सा ना, फिर हो जाएगा।
चल सलाई छो मार रे सलाई मार सुखा हाथ
हम्म हल्का सा जलाओ इसको, दो तीलियाँ ना। देखिए अब ये करने लगे हैं जुगाड़। हाँ इसके बीच में रखो इसको, हल्का गरम करो चारों तरफ से। वाह।
दुगो लक्कड़ ला के आनो ने।
सो गाइज अभी हम लोग साइड से चल रहे हैं वापिस और आप लोगों ने मेरे साथ हमेशा देखा है उस्ताद जी को। आज आपको मिलवाते हैं सादिक भाई से। ये है हमारे सादिक भाई, ये भी हमारे उस्ताद हैं, ये हमारे छोटे उस्ताद हैं, वो हमारे बड़े उस्ताद थे। और अब हम जा रहे हैं Chamba, जाएंगे Minjarmela, आप लोगों को दिखाएंगे Chamba का व्यू भी और Chamba का कल्चर और Minjar मेले में आज क्या हो रहा है। आज लास्ट दिन है, सातवां दिन है Minjar मेले का। तो इसके बाद दुकानें तो लगी रहेंगी, पर जो प्रोग्राम्स होते हैं, जो अपने इनके कल्चरल एक्टिविटीज़ होती हैं, वो बंद हो जाएंगे। तो चलो चलते हैं Minjar मेले में।
तो अभी हम लोग पहुंच गए हैं Chamba के चौगान में, जहां की Minjar का मेला लगा हुआ है, जो कि इंटरनेशनल फेयर है और आज इसका है आखिरी दिन। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं यहाँ क्या हो रहा है। क्या आप लोगों को पता है Minjarmela क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या History है? अगर नहीं पता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को उसकी जानकारी देता हूँ। ये इंटरनेशनल फेयर जिसका नाम की Minjarmela है, ये आज का नहीं, आप लोगों को पता है, ये उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी से मनाया जा रहा है Chamba में। उस समय कांगड़ा के राजा पर Chamba के शासक ने विजय प्राप्त की थी। इस उपलक्ष्य में इस Minjarmela को मनाया जाता है जश्न के रूप में। उस समय कांगड़ा का नाम त्रिगर्त था। कहा जाता है कि Chamba के लोगों ने विजयी राजा का स्वागत उस समय धान और मक्का की मालाओं से किया था, जो कि समृद्धि और खुशी का प्रतीक माना जाता है। अगर आप लोग इस मेले को देखने के लिए आना चाह रहे हैं तो इस कहावत को सुनते ही जाइए। कहते हैं चंबे एक दिन औना कन्ने महीना रहना। कहा जाता है कि जो लोग Chamba एक दिन घूमने के लिए आते हैं, इसकी खूबसूरती को देखकर वो यहाँ पर एक महीना लगाकर जाते हैं। और ये गाना तो आप लोगों ने सुना ही होगा कि माए नी मेरी शिमले दी राहें Chamba कितनी दूर, शिमले नी बसना कसौली नी बसना चंबे जाना ज़रूर। ये गाना उन लोगों के मुंह से उतरता ही नहीं है जो Chamba के इस Minjar मेले का दीदार कर लेते हैं। ये इंटरनेशनल Minjarmela चौबीस जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई तक चलता है। अगर आप लोग Himachal की कल्चरल एक्टिविटीज़, संस्कृति से जुड़ना चाहते हैं तो इसका दीदार करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए Minjarmela एक बेहतरीन जगह है।
इस मेले का नाम Minjar इसलिए पड़ा क्योंकि मक्की की बालियों को Minjar कहते हैं और इसी की वजह से इसका नाम Minjar पड़ा। इस मेले की शुरुआत भगवान लक्ष्मी नारायण जी और रघुवीर जी को Minjar अर्पित करके होती है। इस खास Minjar को एक मुस्लिम परिवार रेशम, डोरी, तिल और मोतियों से तैयार करता है और एक हफ्ते बाद इसे Chamba की रावी नदी में बहा दिया जाता है। इस Minjar मेले में Himachal की संस्कृति से अलावा यहाँ के हिमाचली पकवान, फिर लोग शॉपिंग करने के लिए और अन्य कारणों से खेल कूद जैसे और मौज मस्ती के लिए भी आते हैं। यहाँ पर हर दिन अपने आप में खास होता है और सदियों से चली आ रही परंपरा को बढ़ाता है। ये मेला Chamba के चौगान में होता है और चौगान तो अपना एक खास महत्व रखता है। ये पहाड़ियों के ऊपर एक विशाल मैदान है और इसके आसपास हिमालय की चोटियां दिखाई देती हैं जो कि बर्फ़ से लदी हैं और एक तरफ रावी नदी बह बहती हुई दिखाई देती है जो कि अपने उफान पर भी बहती है। तो आप लोगों को Minjar मेले की जानकारी और इसकी History जानकर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। अगर अच्छा लगा तो इसको चैनल को Subscribe भी ज़रूर करें। और हम भी इस मेले की जानकारी पाकर यहाँ खिंचे चले आए और हम अब इंजॉय कर रहे हैं यहाँ Himachal के सिड्डू जो कि एक पारंपरिक डिश है। और आइए आप लोगों को इस कल्चर और मेले में ले चलते हैं।
एक लाख रुपया राहत राशि इस हमने प्रदान की है। और ये सब हमारी सरकार आने वाले समय में व्यवस्था परिवर्तन की दिशा से काम कर रही है। कई प्रकार के चेंजेस हम ला रहे हैं ताकि गरीब आदमी तक हमारी सरकार पहुंचे, आम आदमी तक हमारी सरकार पहुंचे, इस दृष्टि से हम कार्य कर रहे हैं। एक बार फिर से मैं आप सब लोगों का धन्यवाद करता हूं और Chamba वासियों को इस अंतर्राष्ट्रीय Minjar मेले के समापन संध्या पर आपके बीच और जो हमारे गायक कैलाश खेर जी के बीच ज़्यादा समय ना रहता हुआ आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद, जय भारत।
उसकी भुजाएं बदले कथाएं, भागीरथी तेरी तरफ शिव जी चले, देख जरा ये विचित्र माया।
आजा सब तन खाइयो मेरा चुन चुन खाइयो मांस, दो नैना मत खाइयो मोहे पिया मिलन की आस, ओ नी मैं जाना तेरे प्यार में दीवाना हो गया, तेरे प्यार में दीवाना हो गया। ये बता क्या करूं तेरे सिवा, मैं तो तेरे प्यार में दीवाना हो गया, मैं तो तेरे प्यार में दीवाना हो गया, मैं दीवाना हो गया। सुना सुना ऐसा मीठा सा जहर, ए जी मीठा सा जहर, बेबस और लाचार फिरूं मैं, और मैं दिल हारी, हारी मैं दिल हारी। मैं तो जाऊं संगम तेरा, मैं तो तेरी सैया, तू है मेरा सैया। जो झूले प्यार से आराम से मैं जाऊं। हाथ जोड़ के बोली गोवर जा, हाथ जोड़ के बोली गोवर जा, तीनों लोक बसा बस्ती, तीनों लोक बसा बस्ती, आप से वीरानी में जी, आप से वीरानी, अजी राम भजो जी राम भजो जी राम भजो जी राम भजो जी किया करो, अजी किया करो।
ये जो आप लोगों ने माहौल देखा, ये Chamba के Minjar मेले के अलावा शायद ही आप लोगों को दुनिया में कहीं और दिखने को मिलेगा। और Chamba की संस्कृति, Himachal की संस्कृति से जुड़ने का यहाँ जो मौका मिला हमें, देखकर बड़ा ही सौभाग्य प्राप्त हुआ। मानो ऐसा लग रहा है कि आज का दिन तो सफल हो गया और आने वाले ऐसे हर बार के Minjar मेलों में हम कैसे भी करके पहुंचेंगे और जो एनर्जी हम यहां से अपने साथ लेकर जा रहे हैं वो पूरे साल के लिए अब काफ़ी है। तो आइए आप लोग भी Chamba के दर्शन कीजिए। यहां से आप लोग बहुत कुछ सीख कर और देख कर जाएंगे जो कि आपके जीवन में आने वाले समय में काफ़ी काम आएगा। तो बने रहिए हमारे इस channel पर।